देखिए एक दस यूनिट का हम बात करें किसान के लिए लगबग तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्च आता है रहबेट्स पलस केज यह से केज बने होते हैं फीडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटर स्निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई ज्यादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्च आता है लाख से एक लाख वीश जार के आसपास लगबग चार सड मेल जो है हर पिन्तालीस ज्ञ में उसको सडे तिन इसाव बच्चा वो निकलती है हमारी आवरेज के हिसाब से एक फ्यमेल से लगबग पांच बच्चों की अव्रेज निकलती है इनटो सेवुन्टी करते हैं तो लगबग सडे तिन इस उड़निकलता है उसके सडे तिन सो से जो हम किसान को एग्रिमेंट देते हैं लगबग हर 45 जन में उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है एक लाख 40,000 के असपास का सेल करता है हम उसमें लगबग 50 to 60% expense उसका मानते हैं जिसलाइक कि वो दाना खिलाता है या कोई मेडिसंस है या उसमें से कुछ मोटेलिटी हो जाती है या फिर उसको हमारे पास छोड़ के जाने का ट्रांस्पोर्टिंग लगता है उसको जो हम एवरेज निकाल के देते हैं किसान को लगबग 25,000 का महीने का एक एवरेज हम निकाल के देते हैं कि definite उसको प्रोफिट आता है क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का रहता है पूरा लाइन इधर में सर मेल का रहता है सोरोज निकलने से पहले हम अच्छा टाइम बानते हैं क्रोसिंग के लिए जैसे कि ये फिमेल जो होता है तो फिमेल को उठा के हमें मेल के दोर में हमें डालना पड़ता है म अठाइस से बत्तीस दिन का टाइम रहता है सर बच्चे देने का फी मिलका हुआ रैबिट के फीड में देखिए हराचारा जैसे होता है एक टाइम तो हम हराचारा डालते हैं सभी रैबिट्स को जैसे की बर्सीम हो गया जीज का हो गया सेकेंड एक एजूलूशन करके ग्रास रैबिट के लिए वो काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हराचारा हम बोलते हैं उसको गाने में जैसे नॉर्मल दाना होता है तो गर पर ही ग्रेंड हो जाता है कि जैसे मक्का हो गया सोवबिन का खल हो गया सर्शू का खल हो गया अपना गेहूं का चोकर हो जाता ह है जाओं हो जाता है तो यह राइस पॉलिस जैसे हो गया फैट के लिए यह सब चिजे हम मिलाते हैं और दाने में डालते हैं इसका एक तो कोस्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक रुपे के जी के अंदर में यह सब आ जाता है एक तो हम मीट के लिए भी सको सेल करते हैं पलस जैसे गौर्मिट के लिए हम सब्सक्राइब को सप्लाइ करते हैं जितने अपना यूनिस्टी जोती है अगरिकल्स उनिस्टी होती है वेक्षिन डिपार्टमेंट होते हैं उन में दुआयों के लिए हम इसको बेजते हैं इसका जो मीट जो होता है इसके अंदर कैस्ट्रोल जो है वो जीरो परसेंट होता है जैसे पोल्ट्री को भी हम कंपेरिजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डिजीज होती है रेवेट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बेमारी नहीं है पलस जो फैट है रेवेट मीट के अंदर कोई फैट नहीं है जो हार्ट पेशेंट है उसके लिए मेट इसका काफी अच्छा माना गया है तो देखिए दोनों चीज मैंने इसमें देखी है कम्प्यूटर एजुकेशन में भी और फार्मिंग में भी फार्मिंग में रेवेट फार्मिंग में मुझे काफी अच्छा लगा प्लस प्रोफिटेवल भी मेरे को ये बिजनस उससे कहीं ज्यादा गुना अच्छा लगा मैं रेवेट फार्मिंग से बहुत अच्छा प्रोग्रेस किया हूँ मैंने जमीन भी अपना परसेज किया है कुछ गाड़ी भी मैंने जोड़ा है सहर में मैंने मकान भी लिया है तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रेवेट फार्मिंग